हेलो दोस्तों मेरे नाम सुहेले और आप देख रहे हैं ओलिवन सुहेली यूट्यूब चैनल तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूँ जो आपका काइन मास्टर होता है उसमें जो वाटर मार्क आता है उसको कैसे रिमूव करें वह गाईज मो होते हैं उसके अंतर वो भी आप उसमें डाउनलोड कर सकते हैं तो एक बढ़िया काइन मास्टर का मोड़ एक है तो गाईज मो मैं आपको दिखाने वालो तो चले हमारी फोन स्क्रीन पर चलते हैं आपको मैं दिखाता हूँ कौन सा एक है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप् काइन मास्टर प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो तो इस पे आपको कुछ मन्थली चार्ज़े मांगते हैं कि उस पे आपको कहते हैं कि 200 रुपे या पुरे एयर का प्लैन होता है वह आप उसमें परचि Case करते हो तब जाकि आपका वाटर मार्क का इन मास्टर का उसमें से तो यह गाइज एक mode AP के है यह I hope सभी फोनों में work करेगा guys काइन मास्टर यह जो हमारा mode AP के है इसमें आपको watermark देखने को नहीं मिलेगा और चलिए इसे open करते हैं इसको आपको मैं दिखाता हूँ इसके अंदर बहुत सारे transaction भी और यह online आप जब इसे open करोगे net on करके तब इसकी मतलब इसमें video layer भी रहीगी और watermark भी नहीं आएगा और chroma की भी इसमें काम करता है तो आपको इसका download का मैं link description में देदूंगा आप वहाँ से जाके इसको download कर सकते हैं तो guys आप यहाँ plus का icon पे click करोगे और यहाँ आपको तीन टाइप के आपको यह ratio मिलते हैं कि आपको किस टाइप के आपकी वीडियो है जिसे आप edit करोगे तो आप अपनी यह 16.9 पे choice करके आप कोई सी वी एक randomly अपनी वीडियो आप choice कर लीजिए जैसे कि guys मैंने यह normally अपनी यही वाली वीडियो ले ली है तो आप इसमें देख सकते हैं guys इसमें ना आपको यहाँ पर कोई watermark देखने को मिल रहा है और guys आप जब layer पर किलिक करते हो तो आपको media layer भी देखने को मिलता है तो guys इसमें आपको और guys इसमें मैं आपको दिखाता हूँ आप इसके अंदर speed, reverse और भी बहुत से color filter, adjustment और volume आपको बहुत सारे इसके अंदर यह mode भी मिलते हैं कि और यहाँ से आप अपनी वीडियो को cut वागेरा कर सकते हो तो guys आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको watermark भी देखने को नहीं मिल रहा है और media layer भी आ रही है और guys जब आप इसको link से जाके इसको download करोगे, download करने के बाद जब guys इसे आप open करोगे, open करने के बाद आप एक बार setting पे जाके device की capability information इस पे click करके आप देख लेना, मेरे में guys देखिए, यह आप 720 pixel की 8 layer लगा सकते हो, 180P की 5 layer और 14, 40P की आप 3 layer लगा सकते हो, यह last मेरा इतना support करता है, मेरा Redmi Note 7 Pro है guys, और जब आप अपने इस app को install करोगे, तो आप setting पर आके 3 dot पे click करके run analyze पे click कर देना, तो जब आप इस पे click करोगे guys, run analyze पे, तो यह पूरा run होगा guys, यह यहां से आपको यह आपका जो hardware है, उसकी performance क चेक करेगा पूरा, यह उसको देखेगा कि आपको जो hardware है, यह थोड़ा time लेता है guys, होने में पूरा, फिर जो आपकी जो media layer नहीं आ रही होगी, हमने कर रखाए guys, इसलिए हम इसको हटा दे रहे हैं भी, तो जब आप करोगे guys, तो आपकी media layer आ जाएगी, और जो आपका water म अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक किजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन को प्रेस करके, ओल पे क्लिक कर लेना guys, तो हम आपको ऐसी ही नही नही वीडियो से, अगली वीडियो में मिलते हैं, तो टाटा बाटा,